मैं आप लोग को एक मैजिक दिखाने वाला हूं, तो जरा ध्यान से देखिएगा मैं क्या कर रहा हूं। इसमें एक मैजिक कर रहा हूं। देखा आपने, ये वाला मैग्नेट क्या कर रहा था, इस वाले को खींच रहा था अपनी ओर, बहुत ज्यादा ताकत लगा के ये इसको अपनी ओर खींच रहा था, और ये वाला क्या कर रहा था, इस वाले मैग्नेट को अपनी ओर खींच रहा था।
हेलो चैम्प्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं आलोक चौबे, आपका वही पुराना दोस्त, आपका फिजिक्स मेंटोर। तो स्वागत करता हूं मैं आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने प्यारे से प्लेटफॉर्म PW little champ पर। तो बच्चे लोग आ चुके हैं हम लोग एक बार फिर से। वैसे मैंने सुना था कि आप लोग बहुत ज्यादा मस्ती कर रहे थे, बहुत ही ज्यादा, और पढ़ाई बिल्कुल भी नहीं कर रहे थे। तो मैंने सोचा क्यों ना एक बार फिर से आप लोगों से मिल लिया जाए और कुछ आप लोगों को पढ़ा दिया जाए। तो मैं आ गया हूं एक बार फिर से आप लोगों के पास लेके फिजिक्स का नया चैप्टर जिसका नाम है fun with magnets. अरे वही मैग्नेट जिससे हम लोग खेलते हैं। बचपन में मैंने तो बहुत खेला है और अभी भी आप लोग खेलते ही होंगे, मैग्नेट्स को तो जानते ही होंगे। पर आज की क्लास में हम मैग्नेट के बारे में बहुत सी ऐसी बातें करने वाले हैं जो हो सकता है शायद आप लोगों को नहीं पता होंगी। तो इस चैप्टर में हम पूरी चीजें कवर करने वाले हैं मैग्नेट के बारे में, आखिर मैग्नेट की डिस्कवरी कैसे हुई, मैग्नेट की क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, हम मैग्नेट कैसे बना सकते हैं, ये सब कुछ हम लोग सीखेंगे इस क्लास में। तो चैम्प्स जल्दी से तैयार हो जाइए, कॉपी पेन लेके बैठ जाइए और पूरा फोकस कंसंट्रेशन होना चाहिए मेरे ऊपर, क्योंकि बीच-बीच में मैं आप लोगों से कुछ प्यारे प्यारे से बिल्कुल आप लोगों के जैसे सवाल पूछता रहूंगा और आप लोगों को उन सारे सवालों के सही सही जवाब देने होंगे। चलिए बच्चे लोग फिर स्टार्ट करते हैं क्लास, और क्लास स्टार्ट करते ही मैं आप लोगों को एक मैजिक दिखाऊंगा। जी हाँ, मैजिक। तो देखिए जरा ध्यान से। अब यहां पर आपको दो मैग्नेट दिखाई दे रहे होंगे, एक रहा मैग्नेट ये और एक रहा ये मैग्नेट ये। अब यहां पर एन क्या है, एस क्या है, ये सब कुछ मैं आप लोगों को बताऊंगा जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे। पर उससे पहले मैं आप लोगों को एक मैजिक दिखाने वाला हूं, तो जरा ध्यान से देखिएगा मैं क्या कर रहा हूं, इसमें एक मैजिक कर रहा हूं। देखा आपने, जैसे ही मैंने मैजिक किया ये मैग्नेट एक दूसरे से दूर चले गए। पर सर आपने ये कैसे किया, इसके पीछे का कारण क्या है, रीजन क्या है, ये भी बता दो। तो बच्चों जरूर बताऊंगा मैं आप लोगों को इसके पीछे का कारण, पर उसके लिए आप लोगों को मेरी हेल्प करनी होगी। और कैसे, तो मेरी बातों को बस ध्यान से सुनना है और कंसंट्रेट होके सब कुछ समझना है, ताकि जब मैं कुछ पूछूं तो आप लोग आसानी से उसका आंसर कर पाएं। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, और इनसे तो आप मिले ही होंगे। ये कौन है? आपके दोस्त, आपके बड़े भैया आलोक चौबे, जो कि मैं ही हूं। तो चलिए बच्चों लोग स्टार्ट करते हैं और मैं बताता हूं कि आज की क्लास में मैं आप लोगों को क्या क्या बताने वाला हूं। तो सबसे पहले तो हम लोग जानेंगे आखिर मैग्नेट क्या होता है और फिर magnetic and non magnetic materials क्या होते हैं, पोल्स क्या होते हैं मैग्नेट के, और कैसे हम मैग्नेट का इस्तेमाल करके डायरेक्शन निकाल सकते हैं, और मैग्नेट के बीच में अट्रैक्शन एंड रिपल्सन कैसे होता है, कब होता है, किन किन कंडीशंस में होता है, ये सब कुछ हम लोग जानने वाले हैं। तो स्टार्ट कर दें? अगर आप लोग कहें तो स्टार्ट कर देंगे। तो जल्दी से बता दीजिए मुझे कि क्या स्टार्ट करना चाहिए। हाँ हाँ हाँ, सभी बच्चे बोल रहे हैं कि हाँ स्टार्ट कर दो। तो चलो भाई स्टार्ट कर देता हूं मैं, और आप लोगों को बताता हूं मैग्नेट के बारे में। अब मैग्नेट के बारे में तो बाद में बताऊंगा, पर मैं आप लोगों को एक स्टोरी सुनाता हूं। मेरे दो दोस्त हैं, एक है पप्पू और एक है जोजो। चलिए मैं आप लोगों को उनके बारे में बता देता हूं, तो जरा ध्यान से देखिएगा। मेरा एक दोस्त है ये, इसका नाम है पप्पू, ये थोड़ा सा मोटा है, और एक और दोस्त है जिसका नाम है जोजो, ठीक है बच्चा लोग, और ये थोड़ा सा पतला है। अब क्या हुआ, एक दिन पप्पू एंड जोजो निकल गए घूमने अपने शहर में, और वो घूमते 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 एक डंपिंग ग्राउंड के पास चले गए। डंपिंग ग्राउंड यानी वो जगह जहां पर हमारे घरों से निकलने वाला कचरा जाके इकट्ठा होता है। तो वो लोग डंपिंग ग्राउंड पर पहुंच गए और उन्होंने क्या देखा कि वहां पर एक क्रेन है और उसमें एक व्यक्ति बैठा है, और वो क्या कर रहा है, उस क्रेन में एक बॉक्स बंधा हुआ है। अब उन लोगों को नहीं पता था वो बॉक्स क्या है, पर ये दोनों बड़े ही ध्यान से इस व्यक्ति को देख रहे थे। ये क्या कर रहा था, इस क्रेन से इस बॉक्स को उस कचड़े के ढेर में लेके जा रहा था, और जब वो ऊपर खींच रहा था तो इस बॉक्स में बहुत सारी चीजें चिपक जा रही थी और वो ऊपर आ रही थी। वो दोनों कंफ्यूज हो गए, आखिर ऐसा कैसे हो रहा है, ये बॉक्स क्या है जो कि इस कचड़े के ढेर में जाता है और जब नीचे से ऊपर आता है तो उसके अंदर बहुत सारी चीजें चिपकी हुई होती हैं। तो ये लोग कंफ्यूज हो गए। ये मेरे पास आए और मुझसे पूछे कि भैया भैया हमको बताइए आखिर ऐसा क्यों हो रहा था। तो मैंने कहा अरे तुम लोगों को नहीं पता, तो चलो तुमको और मेरे प्यारे प्यारे छोटे छोटे दोस्तों को, यानी सारे चैम्प्स को मैं एक साथ बता देता हूं कि आखिर ये बॉक्स क्या है। तो बच्चा लोग, ये जो बॉक्स है ना, इसे हम लोग कहते हैं मैग्नेट। ओके, और मैग्नेट क्या होता है? तो मैग्नेट एक ऐसा मटेरियल होता है जो कि आयरन, कोबाल्ट एंड निकल को अट्रैक्ट करता है। जैसे कि इस कचड़े के ढेर में बहुत सारी ऐसी चीजें होंगी जो कि आयरन से बनी होंगी। जब हमने इस मैग्नेट को इस कचड़े के ढेर में डाला तो उसमें सारी चीजें जो कि आयरन से बनी थी, कोबाल्ट से बनी थी, निकल से बनी थी, वो आके इस मैग्नेट पर अटैक हो गई, अट्रैक्ट हो गई, और जब इसे ऊपर उठाया गया तो वो सारी चीजें भी इस मैग्नेट के साथ साथ ऊपर आ गई। और ऐसा होता है बच्चा लोग। तो मैग्नेट की डेफिनेशन की अगर हम बात करें तो वो कहता है an object which attracts magnetic material like iron, cobalt and nickel is called मैग्नेट। पर क्वेश्चन ये आता है कि अरे भैया पहले ये तो बता दीजिए आखिर ये मैग्नेट की डिस्कवरी हुई कैसे। तो उसके लिए एक बहुत ही फेमस स्टोरी है, तो चलिए वो बताता हूं। पर उसके पहले ये बता देता हूं कि आखिर ये जो मैग्नेट हैं ये कितने टाइप्स के होते हैं। तो बच्चा लोग, जो मैग्नेट हैं वो दो टाइप्स के होते हैं, एक तो वो जो कि नेचुरली मिलते हैं और दूसरे वो जो कि मैन मेड होते हैं। तो एक मैग्नेट जिसे हम नेचुरल मैग्नेट कहते हैं and which is found naturally, एक होता है artificial magnet and which is made by humans is called artificial magnet. तो ये तो होते हैं सिंपल से दो टाइप। पर आखिर ये मैग्नेट जो है इसके पीछे की स्टोरी क्या है वो आप लोगों को मैं बताता हूं, यानी हाउ मैग्नेट वर डिस्कवर्ड। तो बच्चा लोग, एंशिएंट ग्रीस में एक बच्चा था जिसका नाम था मैग्नीज और वो था एक शेपर्ड यानी भेड़ चराने वाला बच्चा था। तो हमेशा वो अपने भेड़ों को लेके पहाड़ों पर जाया करता था उन्हें चराने के लिए। अब भेड़ों को संभालने के लिए उसके पास एक डंडी हुआ करती थी, पर क्या होता था जब वो पहाड़ पे चढ़ता था तो उसकी डंडी बार-बार टूट जाती थी, क्योंकि नीचे वो पत्थरों से टकराती थी और टकरा टकरा के टूट जाती थी। तो उसने सोचा क्यों ना मैं अपनी डंडी के नीचे कुछ आयरन लगा लूं ताकि मेरी डंडी जो है वो सेफ रहे, वो बची रहे, वो बार-बार टूटे नहीं। तो उसने क्या किया, अपनी स्टिक के नीचे आयरन की कोटिंग कर ली, यानी आयरन की लेयर लगा ली। अब उस डंडी को लेके वो जाता था अपनी भेड़ों को चराने। फिर एक दिन जब वो जा रहा था तो उसकी जो डंडी है वो किसी चट्टान से टकराई और जब उसने उस स्टिक को खींचना चाहा तो वो आसानी से उसके पास नहीं आई, उसे ताकत लगाना पड़ा। उसने बहुत ज्यादा ताकत लगाई तब जाके वो अपनी स्टिक को उस चट्टान से पुल कर पाया। तो यही कहा जाता है कि कुछ इस तरीके से डिस्कवरी हुई थी मैग्नेट की, और इसी वजह से वो बच्चे का नाम क्या था, मैग्नीज, और इसी वजह से उस पत्थर को, उस नेचुरल स्टोन को कहा गया मैग्नेट या फिर मैग्नाइट। तो बच्चा लोग, मैग्नीज जो कि एक एंशिएंट ग्रीस में रहने वाला बच्चा था, वो एक शेपर्ड था। तो देखिए उसके इस स्टिक के नीचे क्या लगा हुआ है, आयरन की कवरिंग है, और जब ये आयरन की कवरिंग एक दिन एक पत्थर से जाके टकराती है, एक स्टोन से जाके टकराती है, तो वो स्टिक उस पर चिपक के रह जाती है। तो यहां से माना जाता है कि कुछ इस तरीके से मैग्नेट की डिस्कवरी हुई थी। क्योंकि उस बच्चे का नाम मैग्नीज था और इसी वजह से उसके नाम पर अर्थ क्रस्ट में मिलने वाले इस सब्सटेंस को मैग्नेट कहा गया, जो कि आयरन के पीसेस को अट्रैक्ट करता है। ये आयरन के पीसेस को अट्रैक्ट करता है और इसे हम लोग कहते हैं मैग्नेट। तो ये एक सिंपल सी स्टोरी है। इसके अलावा भी बहुत सारी स्टोरीज मानी जाती हैं, जैसे कि कहा जाता है कि जो मैग्नेट है इसकी जिस जगह पर हुई थी, यानी ये जो मैग्नेट है इसकी खोज जिस जगह पर हुई थी उस जगह का नाम था मैग्नीसिया, और इसी वजह से इसे कहा जाता है मैग्नेट। तो कुछ अलग-अलग स्टोरीज हैं जिनमें से सबसे फेमस यही है, आप लोगों ने कहीं ना कहीं तो सुनी होगी, और नहीं सुनी तो आप अपनी बुक में जाके देखिएगा, वहां पर यह स्टोरी है जो कि मैंने अब आप लोगों को बता दी है। तो आई थिंक अब आप लोगों को फिर से पढ़ने की जरूरत नहीं होगी। ठीक है बच्चा लोग, अब अगर हम लोग बात करें ये जो मैग्नेट है क्या अर्थ क्रस्ट में इस टाइप के मिलते हैं? तो नहीं, अर्थ क्रस्ट में जो मैग्नेट मिलते हैं वो हमें बड़ी-बड़ी चट्टानों के फॉर्म में मिलते हैं, यानी बड़े-बड़े पत्थर के फॉर्म में मिलते हैं। पर हम लोग क्या करते हैं, उस मैग्नेट को अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अलग-अलग शेप्स में कन्वर्ट कर लेते हैं। जैसे हम मैग्नेट को बॉल शेप मैग्नेट में कन्वर्ट कर सकते हैं, ये सर्कुलर नहीं, ये सिलिंड्रिकल है। ये कौन सा मैग्नेट है बच्चा लोग? तो ये है सिलिंड्रिकल मैग्नेट, और इसकी भी कहीं ना कहीं रिक्वायरमेंट होगी, इसीलिए इसको बनाया गया सी सिलिंड्रिकल मैग्नेट। यहां पर ये हॉर्स शू मैग्नेट है, बार मैग्नेट है, कंपास मैग्नेट है, यानी अलग-अलग टाइप के अलग-अलग शेप के मैग्नेट हम लोग बनाते हैं ताकि हमारे डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स को हम लोग फुलफिल कर सकें। क्योंकि हमारे घरों में बहुत सारे ऐसे इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस इस्तेमाल होते हैं जिनमें मैग्नेट का यूज होता है, बट अलग-अलग शेप में, कहीं पर हॉर्स शू का यूज होता है, कहीं पर बार मैग्नेट का, तो कहीं पर बॉल शेप मैग्नेट का इस्तेमाल होता है। पर ये नेचुरली नहीं मिलते हैं। नेचुरली हमें बड़े-बड़े स्टोन्स मिलते हैं, बड़े-बड़े पत्थर मिलते हैं, जिन्हें हम लोग कन्वर्ट करके इन शेप्स में डालते हैं ताकि हमारी रिक्वायरमेंट फुलफिल हो जाए। ठीक है बच्चा लोग, अब अगर मैं बात करूं कि क्या हर एक मटेरियल मैग्नेट से अट्रैक्ट हो जाता है, जैसे हमारा जो दोस्त था एंशिएंट ग्रीक में, कौन? मैग्नीज, जब वो पहाड़ पे जाता था तो क्या रोज उसकी स्टिक किसी पत्थर से टकरा जाती थी और चिपक जाती थी? नहीं, ऐसा तो नहीं होता था ना, क्योंकि उसके स्टिक में आयरन का जो टुकड़ा है वो बहुत समय से लगा था। पर एक दिन वो जब किसी चट्टान पर गया, यानी किसी स्पेसिफिक चट्टान पर जब उसकी स्टिक टकराई, तब वो जाके उससे अट्रैक्ट हो गई। यानी हर एक चीज मैग्नेट नहीं होती है, हर एक चीज आयरन के पीस को अट्रैक्ट नहीं करती है। इसका मतलब वो सारे मटेरियल जो कि आयरन से अट्रैक्ट होते हैं उन्हें हम कहते हैं मैग्नेटिक मटेरियल। इसका मतलब the materials which get attracted towards a magnet are magnetic material. Example iron, nickel and cobalt. इसका मतलब बच्चा लोग ये तीन मेटल ऐसे हैं, आयरन, निकल एंड कोबाल्ट, कि अगर इनके पास में मैग्नेट लेके जाया जाए तो ये मैग्नेट से अट्रैक्ट हो जाएंगे और उससे जाके चिपक जाएंगे।
पर अगर मैं आप लोगों से जानना चाहूं कि क्या मैं किसी मैग्नेट के पास किसी लकड़ी के टुकड़े को लेके जाऊंगा तो वो लकड़ी का टुकड़ा उस मैग्नेट से अट्रैक्ट होगा या नहीं होगा, जल्दी से बताइए, हां या ना, जल्दी बताओ। और यह भी बताओ कि वो जो लकड़ी का टुकड़ा है वो कौन सा मटेरियल है, वो मैग्नेटिक मटेरियल है क्या? आप लोग कहेंगे अरे भैया कैसी बातें कर रहे हैं आप, लकड़ी का टुकड़ा मैग्नेट से अट्रैक्ट थोड़ी होता है, इसका मतलब वो मैग्नेटिक मटेरियल नहीं है और वो मैग्नेट को अट्रैक्ट नहीं कर रहा है। अब देखो, हम लोगों ने जब सारे मटेरियल्स को दो कैटेगरी में डिवाइड किया, एक तो मैग्नेटिक हो गया, मतलब एक नॉन मैग्नेटिक भी होगा, कुछ ऐसे मटेरियल भी होंगे जो कि आयरन और कोबाल्ट और निकल जैसे नहीं होंगे, यानी वो सारे मैग्नेट से अट्रैक्ट नहीं होते होंगे। तो उन सारे मटेरियल्स को जो कि मैग्नेट से अट्रैक्ट नहीं होते हैं उन्हें हम लोग कहते हैं नॉन मैग्नेटिक मटेरियल, यानी the material which are not attracted towards a magnet are non magnetic. Example में क्या हो सकता है, तो एग्जांपल में प्लास्टिक हो सकता है, प्लास्टिक के अलावा वुड हो सकता है, उसके अलावा रबर हो सकता है। ये सब मैग्नेट से अट्रैक्ट नहीं होते हैं, इसीलिए इन्हें हम लोग कहते हैं नॉन मैग्नेटिक मटेरियल। तो चैम्प्स, यहां तक सब कुछ समझ में आया? अगर समझ में आया तो मुझे यह बताओ कि क्या सॉइल में मैग्नेट होता है? जो सॉइल है क्या उसमें मैग्नेट होता है? और इसका पता कैसे लगाओगे ये भी जरा बता दो तो जल्दी से, क्या सॉइल में मैग्नेट होता है? जल्दी बताओ। मैं बताता हूं आप लोग इसका पता कैसे लगा सकते हैं। अगर आप लोगों के पास एक छोटा सा बार मैग्नेट है या एक कोई सा भी मैग्नेट है, तो आप क्या कीजिए, उस मैग्नेट को मिट्टी में, सॉइल में अंदर डाल के और उस पर खूब सारी मिट्टी छिड़क दीजिए, उसे रब कर दीजिए मिट्टी के साथ, और उस मैग्नेट को बाहर निकालिए। और उस पर अगर डस्ट पार्टिकल दिख रहे हैं तो उसे आप मैग्नेट को एक बार शेक कर दीजिए ताकि वो डस्ट पार्टिकल झड़ के गिर जाएं। अब इतना करने के बाद भी अगर आपको उस मैग्नेट पर कुछ छोटे-छोटे बारीक बारीक डस्ट पार्टिकल चिपके हुए दिखाई दे रहे हैं, इसका मतलब वो है आयरन फिलिंग्स, यानी आयरन के टुकड़े, कुछ पाउडर, जैसे हम पाउडर होता है ना, तो वैसे ही आयरन पाउडर्स को कहा जाता है आयरन फिलिंग्स। इसका मतलब बच्चा लोग, अगर वो है मैग्नेट पर, मतलब सॉइल के अंदर भी मैग्नेट से अट्रैक्ट होने वाले मैग्नेटिक मटेरियल हैं, ये हम लोग पता लगा सकते हैं with the help of a magnet. Clear है? यहां तक आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। चलिए फिर अब एक छोटा सा सवाल है, या मैं कहूं कि आप लोगों को किसी की हेल्प करनी है, तो कैसे करेंगे आप लोग हेल्प? मैं आप लोगों को पहले सिचुएशन बता देता हूं और ये बता देता हूं कि प्रॉब्लम में कौन है। तो बच्चा लोग, एक टेलर है जो कि हम लोगों के लिए कपड़े सिलते हैं। हम लोग जब भी शादियों में जाते हैं, पार्टी में जाते हैं, तो हमें नए कपड़े चाहिए होते हैं। नए कपड़े हम लोग सिलवाते हैं और कौन सिलते हैं? वो टेलर। तो एक टेलर हैं जो कि अपने कपड़े में, हमारी शर्ट की बटन खराब हो गई, मान लीजिए मेरी शर्ट है, मेरी शर्ट की बटन खराब हो गई क्योंकि मुझे जाना है आप लोगों के बर्थडे पार्टी में। अब आप में से किसी का बर्थडे होगा तो आपने मुझे इनवाइट किया, अब मैं आपके बर्थडे में जाना चाहता हूं, तो मेरी शर्ट का बटन टूट गया, मैं उन टेलर के पास गया उसमें बटन लगवाने। पर क्या हुआ कि जो सुई होती है, जिस सुई से वो बटन लगाएंगे मेरी शर्ट में, वो सुई नीचे गिर गई फिसल के उनके हाथ से। अब वो फ्लोर पर है, पर वो सुई को उठाने की कोशिश कर रहे हैं पर उठ नहीं पा रही है। तो वो कैसे उस सुई को उठाएंगे और कैसे मेरी शर्ट में बटन लगेगा? अब आप लोगों को हेल्प तो करनी पड़ेगी ना, क्योंकि मैं आप लोगों के बर्थडे में आ रहा हूं आप लोगों के लिए ढेर सारा गिफ्ट लेके। तो जल्दी से आंसर कीजिए और बताइए कि आखिर वो टेलर अंकल कैसे इस निडल को उठाएंगे। और आप लोगों को शायद पता होगा कि ये जो निडल है ये आयरन की बनी होती है, तो कैसे उठाएंगे उसको, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ कैसे उठाएंगे। बिल्कुल सही है, अब मैं बताता हूं। आप लोगों ने देखा होगा जो टेलर अंकल होते हैं ना, वो अपने हाथ में एक रिंग पहने होते हैं, उनके हाथ में एक रिंग होती है और वो रिंग मैग्नेट की होती है। तो बच्चा लोग जैसे ही वो सुई नीचे गिरती है वो अपनी रिंग को लेके जाते हैं और इस निडल पर जब रखेंगे तो उनके रिंग जो कि मैग्नेट की है वो इस आयरन पीस को अट्रैक्ट कर लेगी, ये निडल उससे चिपक जाएगी और फिर उसको फर्श से आसानी से उठा लेंगे, उसमें वो बटन लगा देंगे मेरी शर्ट में और मैं आप लोगों के घर आ जाऊंगा केक खाने। तो वहां पर वो क्या कर रहे हैं, मैग्नेट का इस्तेमाल कर रहे हैं अपनी डेली एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए। वहां पर वो मैग्नेटिक फोर्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, वहां पर वो जानते हैं कि ये जो निडल है ये एक मैग्नेटिक मटेरियल है। तो thank you आप सभी लोगों को जिसने हेल्प की हमारे टेलर अंकल की मेरी शर्ट में बटन लगाने के लिए। तो thank you बच्चा लोग। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और मैं आप लोगों को मैग्नेट के बारे में कुछ और इंटरेस्टिंग बातें बताता हूं। जैसे कि जो मैग्नेट होता है उस मैग्नेट में दो एंड होते हैं। ये रहा एक मैग्नेट, तो इसमें दो एंड होंगे, एक वाल एंड ये रहा और एक एंड ये रहा। अब पता कैसे चलता है? तो बच्चा लोग आप लोग जानना चाहते हैं ये कैसे होता है, आप लोग खुद भी ये एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं है, आप लोग कर सकते हैं। आपको बस करना क्या होगा, आपको चाहिए होगा एक बार मैग्नेट। बार मैग्नेट यानी कुछ ऐसा मैग्नेट जो कि ऐसे लंबा सा दिखता होगा, ऐसा आता है, बार मैग्नेट मिल जाता है, कुछ ऐसा लंबा सा दिखता है, वहां पर एक साइड लिखा होता है एन, वहीं दूसरी साइड लिखा होता है एस। और इस बार मैग्नेट में एन और एस का मतलब क्या होता है कि इस मैग्नेट में दो पोल्स होते हैं, पोल्स होते हैं यानी दो एंड होते हैं। अब एन का मतलब होता है नॉर्थ पोल एन का मतलब होता है नॉर्थ पोल और एस का मतलब होता है साउथ पोल। तो ये दो टाइप के पोल होते हैं बच्चा लोग, ठीक है। देखो अब हमें करना क्या है एक्सपेरिमेंट के लिए, तो मैं आप लोगों को बता देता हूं। आप लोगों को चाहिए एक मैग्नेट और इस मैग्नेट के अलावा आप लोगों को चाहिए कुछ आयरन फिलिंग्स यानी आयरन का पाउडर। तो फर्स्ट थिंग आप लोगों ने एक बार मैग्नेट ले ली, सेकंड थिंग आप लोगों ने आयरन फिलिंग ले ली। अब आपको करना क्या है, किसी फ्लैट सरफेस पर आप इस मैग्नेट को रखिए और इसके आसपास आप आयरन फिलिंग को छिड़क दीजिए, यानी आयरन के पाउडर को छिड़क दीजिए। तो आप लोग देखेंगे कि इस मैग्नेट के जो दोनों एंड है यहां पर सबसे ज्यादा आयरन फिलिंग आके अट्रैक्ट हो जाएंगे, यानी इस वाले पोल पर, इस वाले एंड पर सबसे ज्यादा आयरन फिलिंग आके अट्रैक्ट हो जाएगा और इस वाले एंड पर सबसे ज्यादा आके आयरन फिलिंग अट्रैक्ट हो जाएगा। कुछ इस प्रकार बहुत सारे आयरन फिलिंग आएंगे और यहां पर अट्रैक्ट हो जाएंगे। ऐसा क्यों होता है बच्चा लोग? क्योंकि एक जो मैग्नेट होता है ना, तो उसके एंड पर उसकी स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा होती है, यानी मैग्नेट की जो पावर होती है वो सबसे ज्यादा होती है उसके एंड पर, जिसे हम लोग कहते हैं पोल्स। और एक मैग्नेट में दो पोल होते हैं, north pole and south pole. ठीक है, आगे से आपको ध्यान रखना है कि एक मैग्नेट में दो पोल होते हैं, नॉर्थ पोल जिसे एन से रिप्रेजेंट किया जाता है, साउथ पोल जिसे एस से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो यहां पर बताओ, ये जो है नंबर वन, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है और नंबर टू क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? नंबर वन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है और नंबर टू क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, जल्दी से बताओ इस बार मैग्नेट के बारे में। मैंने जस्ट अभी अभी आपको बताया है कि आखिर ये क्या है, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी। बिल्कुल चैंप्स, आप लोग चैंपियंस हो, आपको इतना टाइम नहीं लगना चाहिए, जल्दी बताइए। क्या बात है, बिल्कुल सही है। अब जरा देखो मैं क्या बता रहा हूं और आगे ध्यान से सुनना है। अब bar magnet has two poles, north pole and south pole. The magnetic power is concentrated on the pole of a magnet. मैंने आपको क्या कहा कि किसी भी बार मैग्नेट की जो सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ होती है, या मैं कहूं सबसे ज्यादा जो पावर होती है, वो होती है उसके एंड्स पर, इसका मतलब उसके पोल्स पर, यहां पर वो सबसे ज्यादा ताकतवर होगा। ठीक है, When a bar magnet is suspended to move freely, it always point in the north south direction. अब क्या आप लोगों को एक बड़ा ही मजेदार सा फन फैक्ट पता है? नहीं पता आप लोगों को एक फन फैक्ट? मैं बताता हूं। क्या आपको पता है हमारी जो अर्थ है, जो धरती माता है जहां पर हम लोग रहते हैं, वो भी एक जायंट मैग्नेट है। मतलब समझे, एक बहुत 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 बड़ा मैग्नेट है, यानी अर्थ एक मैग्नेट की तरह बिहेव करती है। अब अर्थ एक मैग्नेट की बिहेव करती है, तरह बिहेव करती है, यानी अर्थ के अंदर भी एक ऐसा ही बार मैग्नेट जैसा स्ट्रक्चर होता है। मतलब ऐसा नहीं होता है कि वहां पर कोई ऐसा शेप होगा जो रखा होगा, नहीं, अर्थ का जो स्फीयर है वही एक मैग्नेट की तरह बिहेव करता है।
तो अर्थ का जो मैग्नेट है वो किस डायरेक्शन में है? तो अर्थ का जो मैग्नेट है वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में होता है। अब हम क्या करें, जैसे कि आपको कहीं से एक बार मैग्नेट मिल जाए तो आप क्या क्या करना है, एक रस्सी लेनी है, एक रस्सी लेनी है, उस रस्सी को इस बार मैग्नेट में बांध दीजिए। आप यहां पर सेंटर में उस रस्सी को बांध के और उस रस्सी को आराम से ऐसे फ्रीली लटका लो। मैंने इस बार मैग्नेट में एक रस्सी बांधी और उस रस्सी को ऐसे लटका दिया, उस रस्सी को लटका दिया और मैं इस मैग्नेट को छोड़ दूंगा, फ्रीली छोड़ दूंगा। तो मैं देखूंगा ये मैग्नेट पहले गोल गोल घूमेगा, इधर उधर मूव करेगा और फिर वो रेस्ट में आ जाएगा। रेस्ट में आ जाएगा तो मैं इसकी मार्किंग कर लूंगा कि ये किस डायरेक्शन में रुका है। फिर मैं इसको दूसरी बार ट्राई करूंगा, फिर तीसरी बार, फिर चौथी बार। आप लोग भी करेंगे तो आप देखेंगे कि कॉमन चीज दिख रही है हर बार, और वो ये है कि जब कभी भी मैग्नेट रेस्ट में आ रहा है तो वो हमेशा नॉर्थ एंड साउथ डायरेक्शन में भी आ रहा है, हमेशा नॉर्थ एंड साउथ डायरेक्शन में ही आके रेस्ट हो जाता है, यानी रुकता है। अब ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि हमारी जो अर्थ है वो भी एक जायंट मैग्नेट है और उसी मैग्नेट से अट्रैक्ट होकर ये जो हमारा बार मैग्नेट है ये आके रुक जाता है जब इसे फ्रीली सस्पेंड किया जाए। और इसी मेथड का इस्तेमाल करके जो एंशिएंट ट्रैवलर थे वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते थे, यानी उन लोगों के पास हुआ करता था नेचुरल मैग्नेट जिसे वो एक रस्सी से बांधकर फ्रीली सस्पेंड करते थे और वो हमेशा नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में आकर रुक जाता था और उसकी हेल्प से वो लोग डायरेक्शन का पता करते थे और एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते थे। बट अगर हम बात करें आज के टाइम की, तो अब ये चीजें विथ द टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा इंप्रूव हो गई हैं। अब हम उसी चीज को जो कि पहले लटकाते थे उसे अब हम लोग कंपास के नाम से जानते हैं, और कंपास का काम भी होता है हमें डायरेक्शन बताना with the help of magnet. ठीक है चैम्प्स, समझ में आई इतनी बात? चलो फिर आगे बढ़ते हैं और अब मैं आप लोगों को मैग्नेट के बारे में कुछ बातें बताता हूं। जैसे मैंने बताया एक मैग्नेट है, ये रहा एक मैग्नेट, और इस मैग्नेट में दो पोल्स होते हैं। और एक बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हम लोग हम लोग चाहे जितनी ट्राई कर लें, हम कुछ भी कर लें, आपको जाओ मैंने मौका दिया, आप कुछ भी कर लीजिए, आप कभी भी इस मैग्नेट के दो पोल को सेपरेट नहीं कर सकते हैं। मैं कहना चाहता हूं कि आप एक मैग्नेट में से दो पोल्स यानी नॉर्थ एंड साउथ पोल को कभी भी अलग नहीं कर सकते हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे भैया ये तो बहुत बहुत ज्यादा सिंपल है, ये तो लड्डू काम है, हम लोग क्या करेंगे, इस मैग्नेट को बीच से तोड़ देंगे। यही सोच रहे हो ना आप लोग? हाँ हाँ मुझे पता है आप यही सोच रहे हो, पर बच्चा लोग आपको शायद ये नहीं पता, आप जैसे ही इस मैग्नेट को बीच में से तोड़ोगे यहां पर कौन सा पोल आ जाएगा, ये साउथ पोल बन जाएगा, ये नॉर्थ पोल बन जाएगा। यानी अगर आपने इस मैग्नेट को ब्रेक कर दिया बीच में से तो क्या होगा, ये वाला जो एंड है, ये वाला एंड अब साउथ पोल बन जाएगा और इसमें ये वाला एंड नॉर्थ पोल बन जाएगा। यानी अभी भी इस मैग्नेट में दो पोल्स हैं। अब आप इसको फिर से बीच में से ब्रेक कर देंगे तो क्या होगा, यहां पर साउथ पोल बन जाएगा, यहां पर नॉर्थ पोल बन जाएगा। यानी आप इस मैग्नेट को कितना भी छोटा करते जाइए, कितना भी छोटा करते जाइए, आप कभी भी एक मैग्नेट के दो पोल्स को अलग-अलग नहीं कर सकते हैं, सेपरेट नहीं कर सकते हैं, वो हमेशा साथ रहते हैं। यानी we can not separate the two poles of magnet. We cannot separate the two poles of a magnet. ये इम्पॉसिबल है। तो कभी आप लोग चाहें कि मुझे गलत प्रूफ कर सकें तो बिल्कुल ट्राई कीजिएगा, एक मैग्नेट के दो पोल्स को अलग करने की कोशिश करना, आप लोग नहीं कर पाएंगे। हाँ, मैग्नेट की जो स्ट्रेंथ है उसको कमजोर किया जा सकता है, उसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी को कमजोर किया जा सकता है, पर पोल्स को अलग-अलग नहीं कर सकते हैं। तो चलिए बच्चा लोग, ये तो बात हो गई नॉर्थ एंड साउथ पोल की। अब कभी ऐसा हो कि हमारे पास दो मैग्नेट रखे हों, जैसे कि ये रहा, ये रहा एक मेरे पास मैग्नेट, नॉर्थ पोल रहा, इसका साउथ पोल यहां पे रहा, और इसके सामने मैंने एक और मैग्नेट रख दिया इस अरेंजमेंट में, इसके साउथ पोल को इसके साउथ पोल के पास रख दिया। या मैं अगर ऐसा कर दूं कि एक मैग्नेट है मेरे पास और मैं अगर उस मैग्नेट के नॉर्थ और साउथ पोल को ऐसे रखूं और फिर उसके पास एक और मैग्नेट रख दूं और उनके नॉर्थ पोल को पास पास रख दूं, यानी या तो मैं फर्स्ट केस करूं दो मैग्नेट के साउथ पोल को पास पास रख दूं या दो मैग्नेट के नॉर्थ पोल को पास पास रख दूं, तो उस कंडीशन में हमें क्या देखने को मिलेगा। तो बच्चा लोग क्या होगा, यहां पर देखिए दोनों पास पास हैं, कौन से, सेम पोल, सेम पोल, यहां पर भी देखना, यहां पर नॉर्थ एंड नॉर्थ यानी सेम है, यहां पर साउथ एंड साउथ यानी सेम है। तो अगर हम दो मैग्नेट के सेम पोल्स को एक दूसरे के पास रखते हैं तो वो मैग्नेट एक दूसरे के ऊपर फोर्स लगाते हैं और वो एक दूसरे से दूर चले जाते हैं। यानी क्या होगा, जब मैं इन दोनों को पास लेके आऊंगा तो ये दोनों एक दूसरे पर फोर्स लगाएंगे। ये फर्स्ट वाला मैग्नेट इस पर इस डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा, वहीं सेकंड वाला मैग्नेट फर्स्ट वाले मैग्नेट पर इस डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा, यानी वो दोनों एक दूसरे को रिपेल करेंगे, अपने ऊपर रिपल्सन फोर्स लगाएंगे और इसी वजह से ये दोनों मैग्नेट एक दूसरे से दूर चले जाएंगे। तो समझ में आया, two same poles of a magnet repel each other. Repel का मतलब एक दूसरे को धक्का देना, एक दूसरे से दूर जाना, ठीक है। अब यहां पर नॉर्थ नॉर्थ हो या साउथ साउथ हो, दोनों में यही कंडीशन होगी।
इसका मतलब है this means when north pole of a magnet is brought near to the north pole of another magnet, यानी मैं कहना चाह रहा हूँ एक मैग्नेट के नॉर्थ पोल को जब मैं दूसरे मैग्नेट के नॉर्थ पोल के पास लेके आऊँगा तो ये दोनों एक दूसरे को रिपेल कर देंगे। या हम क्या करें, दो साउथ पोल को सेम लेके आए तो वो दोनों भी एक दूसरे को रिपेल करेंगे, जैसा कि आपने यहाँ पर देखा। और रिपेल का मतलब होता है अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाना, रिपल्सन करना, खुद से दूर भेजना। अब ये तो बात हो गई कि जब हम सेम पोल्स को एक साथ ला रहे हैं, इसका मतलब हम अपोजिट पोल्स को भी तो साथ ला सकते हैं। यानी यहाँ पर देखिए, मैं कहना चाह रहा हूँ चैम्प्स कि एक मैग्नेट के नॉर्थ पोल और को मैं दूसरे मैग्नेट के साउथ पोल के पास में लेके आऊँ, यानी अगर ऐसी कंडीशन हो, यहाँ पर ये दोनों अपोजिट पोल्स हैं और जब मैंने दो अपोजिट पोल्स को पास लाके रखा तो क्या होगा, वो दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, यानी opposite poles of a magnet attract each other. This means when north pole of a magnet is brought near the south pole of another magnet, both attract each other. जैसे कि ये रहा साउथ पोल, ये रहा नॉर्थ पोल, तो ये मैग्नेट इस वाले मैग्नेट को अपनी ओर खींचेगा और ये वाला मैग्नेट इस वाले मैग्नेट को अपनी ओर खींचेगा, और इसी वजह से ये दोनों एक दूसरे के पास आएँगे और आके चिपक जाएँगे, क्योंकि इस वाले फोर्स मैग्नेट ने इस पर फोर्स लगाया और इस वाले मैग्नेट ने इस पर फोर्स लगाया। यानी कुछ ऐसे, देखिएगा जरा ध्यान से, ये वाला मैग्नेट क्या कर रहा था, इस वाले को खींच रहा था अपनी ओर, बहुत ज्यादा ताकत लगा के ये इसको अपनी ओर खींच रहा था, और ये वाला क्या कर रहा था, इस वाले मैग्नेट को अपनी ओर खींच रहा था। यानी दोनों मैग्नेट एक दूसरे को अपनी ओर खींच रहे हैं और इसी वजह से ये क्या होंगे, एक दूसरे के पास आ जाएँगे, क्योंकि opposite poles of a magnet attract each other and same poles of a magnet repel each other. ये होता है बेसिक सा एक फंडा जो कि आप लोगों को समझ में आ गया है। अब बच्चा लोग, हम मैग्नेट की हेल्प से कैसे डायरेक्शन का पता लगा सकते हैं? तो मैग्नेट की हेल्प से डायरेक्शन का पता लगाने के लिए मैंने आपको बता दिया कि जब किसी बार मैग्नेट को फ्रीली सस्पेंड किया जाता है तो वो हमेशा नॉर्थ एंड साउथ डायरेक्शन में आके रुकता है, क्योंकि अर्थ भी एक जाइंट मैग्नेट है। और अब इस्तेमाल किया जाता है इस कंपास का। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस कंपास के अंदर एक मैग्नेटिक निडल होती है, इस कंपास के अंदर एक मैग्नेटिक निडल होती है और यहाँ पर आप देख सकते हैं नॉर्थ, ईस्ट, साउथ, वेस्ट, यानी चार डायरेक्शन होती हैं। अब जिस डायरेक्शन में एरो होगा वहाँ पर उस पर्टिकुलर जगह पर कंपास उस डायरेक्शन को शो कर रहा होगा। जैसे कि यहाँ पर अभी निडल नॉर्थ की तरफ है, यानी ये किस डायरेक्शन में शो कर रहा है, इस पॉइंट पर नॉर्थ यहाँ है, इस पॉइंट पर नॉर्थ यहाँ है, ईस्ट यहाँ है, वेस्ट यहां है और साउथ यहां है। यानी ये पोजीशन हमें कैसे पता चली? इस कंपास नीडल की नीडल को देखकर। ठीक है बच्चा लोग, अब magnetic compass is a simple device that been in use for ages to find the direction. और इस कंपास नीडल का बहुत पुराने समय से यानी एंशिएंट टाइम से इस्तेमाल किया जा रहा है डायरेक्शन का पता लगाने के लिए। अब magnetic compass is composed of a small box with a glass top. अब ये बॉक्स रहता है, इसके ऊपर एक ग्लास लगा होता है, कांच लगा होता है। वो इसलिए होता है ताकि ये जो मैग्नेटिक नीडल है ये कभी टूट ना जाए, इसके अंदर पानी ना चला जाए, यानी इसकी प्रोटेक्शन के लिए एक ग्लास लगा होता है। ठीक है champs, the magnetic needle is placed on a pivot round which is it can rotate freely. यानी ये यहां पर किस पर लगा होता है, एक क्या होता है बच्चों लोग, एक पाइवोट होता है और इसका काम होता है इस कंपास निडल को इजीली रोटेट करवाना। जैसे हमारे घरों में घड़ी इस्तेमाल होती है तो घड़ी की जो कांटे होते हैं, घड़ी की जो सुइयां होती हैं वो क्या होती हैं, वो आसानी से रोटेट कर सकती हैं, आसानी से घूम सकती हैं। तो सेम उसी तरीके से इस कंपास निडल में जो मैग्नेटिक निडल होती है ये आसानी से घूम सकती है। यानी हम इसको एक वॉच की तरह कंपेयर कर सकते हैं। वॉच में भी क्या होता है, वहां पर नंबर्स लिखे होते हैं, यहां पर डायरेक्शन लिखी होती है, वहां पर भी कांटे होते हैं जो कि गोल गोल घूमते हैं, यहां पर भी कांटे होते हैं जो कि गोल गोल घूमते हैं, बट ये डायरेक्शन बताते हैं और वो टाइम बताता है। बस इतना सा डिफरेंस होता है एक वॉच और एक कंपास नीडल में। ठीक है, अब चलिए हम बात करते हैं कि क्या हम लोग खुद मैग्नेट बना सकते हैं। तो मैं कहूंगा जी हां, हम लोग खुद मैग्नेट बना सकते हैं। उसके लिए हमें क्या करना होगा, तो उसके लिए हमें चाहिए होगा एक आयरन का टुकड़ा। हम एक आयरन पीस लेंगे और उसको ऐसे फ्लैट रख देंगे। हमने एक आयरन पीस लिया, उसको फ्लैट रख दिया और इस आयरन पीस के ऊपर हम एक बार मैग्नेट को कुछ इस तरीके से रखेंगे। इस मैग्नेट के ऊपर हमने एक बार मैग्नेट को रखा जिसका नॉर्थ पोल ये रहा और इसका साउथ पोल ये रहा। ठीक है बच्चा लोग, ये आयरन पीस है, इसके ऊपर हमने एक मैग्नेट रखा और इस मैग्नेट के दूसरे एंड को मैं पकड़ूंगा और इसके ऊपर घिस दूंगा। फिर एक बार लेके जाऊंगा, फिर ऐसे घिसूंगा, फिर घिसूंगा, फिर घिसूंगा और मैं बार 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 घिसता रहूंगा। और मुझे इस चीज का ध्यान रखना है कि जिस एंड को मैंने, मैंने नीचे रखा है वही एंड नीचे रहे। देखिएगा जरा ध्यान से, ये रहा एक, ये रहा एक आयरन का टुकड़ा, ये रहा एक आयरन का टुकड़ा, इसके ऊपर मैंने एक, ये रहा बार मैग्नेट, इसको रख लिया। अब मैं इस बार मैग्नेट को क्या कर रहा हूं, बार बार इस आयरन के टुकड़े पर घिस रहा हूं, बार बार रब कर रहा हूं। तो जब मैं ऐसा 30-40 बार करूंगा तो ये जो आयरन का टुकड़ा है ये भी मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगेगा, इसके अंदर भी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी आ जाएगी, यानी ये वाला आयरन का टुकड़ा अब किसी दूसरे आयरन के पीस को अट्रैक्ट कर पाएगा। तो आप लोगों ने देखा हम कैसे एक मैग्नेट बना सकते हैं, पर इस आयरन के टुकड़े की जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी है वो ज्यादा देर तक नहीं रहने वाली है, वो कुछ टाइम बाद खत्म हो जाएगी क्योंकि ये टेम्परेरी मैग्नेट है। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया होगा आप लोगों को। यानी with the help of a permanent magnet we can change a piece of iron into a magnet. और हमें क्या करना होगा, आयरन पीस को फ्लैट सरफेस पर रखना होगा, परमानेंट मैग्नेट से हमें इसे रब करना होगा बहुत ही बार, और कुछ टाइम बाद जो आयरन का पीस है वो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी अटेंड कर लेगा, पर बहुत ज्यादा रब करने के बाद। और ये जब मैग्नेटिक प्रॉपर्टी अटेंड करेगा ये भी बहुत देर तक नहीं रहने वाली है, यानी एक ये टेम्परेरी मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। तो चैम्प्स आप लोगों को समझ में आ गया, आ गया कि नहीं? और अगर आ गया तो जल्दी से मुझे बताइए इसका आंसर क्या होगा। यहां पर देखना, यहां पर दो मैग्नेट हैं, ये एक मैग्नेट रहा, इसका नॉर्थ पोल ये रहा, इसका साउथ पोल ये रहा। अब इसके पास मैं एक और मैग्नेट रख देता हूं और इस कंडीशन में मुझे जानना है क्या होगा। इस कंडीशन में ये दोनों मैग्नेट एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे या ये दोनों मैग्नेट एक दूसरे को रिपेल करेंगे। वन एंड टू, ये रहा एक क्वेश्चन जिसमें आपको दिया है दो मैग्नेट दिए हैं और उन दोनों मैग्नेट को कुछ इस तरीके से रखा गया है और सवाल ये है कि ये दोनों मैग्नेट एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे या रिपेल करेंगे। जल्दी से, और आपको आंसर विथ एक्सप्लेनेशन देना है, यानी आपको आंसर तो करना है बट विथ एक्सप्लेनेशन, आपको एक्सप्लेन भी करना है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। और मैंने आपको ये सारी चीजें अभी अभी बताई हैं, तो चूंकि आप लोग तो चैंपियंस हैं, आप लोग चैंप्स हैं, आप लोग आसानी से इस क्वेश्चन का आंसर कर देंगे, तो जल्दी से आंसर कीजिए और बताइए आखिर ऐसा क्यों होता है। तब तक मैं आप लोगों को आगे लेके चलता हूं और अगले टॉपिक की बात करता हूं, वहां पर आपको कुछ चीजें बताता हूं। जैसे हम लोगों ने मैग्नेट के बारे में देख लिया, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी देख लिया, हमने देख लिया कि मैग्नेट डायरेक्शन का पता कैसे लगाता है। अब हम लोग ये भी देख लेते हैं कि हमारे घरों में आखिर वो कौन-कौन से डिफरेंट इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस होते हैं जिनमें मैग्नेट का इस्तेमाल होता है। तो देखिए, इलेक्ट्रिक मोटर, इलेक्ट्रिक मोटर में मैग्नेट का इस्तेमाल होता है। और जब हम लोग क्लास टेंथ में जाएंगे, जब हम लोग क्लास टेंथ में जाएंगे तो हम लोग मैग्नेट या मैं कहूं इलेक्ट्रिक मोटर के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे कि आखिर इलेक्ट्रिक मोटर कैसे वर्क करती है, इसकी वर्किंग क्या होती है, उसमें मैग्नेट का क्या रोल होता है, और हम लोग जैसे ही स्विच को ऑन करते हैं क्यों इलेक्ट्रिक मोटर स्टार्ट हो जाती है, ये सब कुछ पढ़ेंगे जब आप लोग क्लास टेंथ में जाएंगे। तो इसकी वर्किंग हम लोग देखने वाले हैं। फिर रेडियो में भी मैग्नेट का इस्तेमाल होता है, फैन में भी मैग्नेट का इस्तेमाल होता है, ये भी क्या है, ये भी एक इलेक्ट्रिक मोटर है।
फिर कंपास नीडल में मैग्नेट का इस्तेमाल होता है, हमने देख लिया। इलेक्ट्रिक मोटर है ये, ये क्या है, ये वॉशिंग मशीन है जिसमें हम लोगों के कपड़े धुलते हैं, और इस वॉशिंग मशीन में भी मैग्नेट का इस्तेमाल किया जाता है। अब कैसे होता है, क्या होता है, ये जब आप लोग थोड़े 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 से बड़े होते जाएँगे, बड़े होते जाएँगे, बड़े होते जाएँगे, तो आप लोग सब कुछ सीखते जाएँगे। फिर टेलीफोन, टेलीफोन के अंदर भी मैग्नेट का इस्तेमाल होता है। ठीक है बच्चा लोग, आप लोगों को समझ में आ गया होगा मैग्नेट क्या होता है और उसका यूज क्या क्या होता है और किन किन इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस में होता है जो कि हमारे घरों में यूज होते हैं। तो चैम्प्स, आप लोगों को यहां तक सारी बातें समझ में आ गई होंगी और आप लोगों ने पिछले क्वेश्चन का आंसर भी कर दिया होगा, कर दिया होगा ना। तो चलिए अब मैं बताता हूं कि आखिर किसी मैग्नेट को कैसे स्टोर किया जाता है ताकि उसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी खत्म ना हो, कम ना हो। तो एक मैग्नेट को स्टोर करने के लिए हमें क्या करना होता है, उन्हें हमेशा पेयर्स में रखना होता है। यानी bar magnet should be kept in pair, their unlike poles should be kept on the same side. जैसे कि आप लोग यहां देख सकते हैं, इस बार मैग्नेट के अपोजिट पोल को एक साथ रखा जाता है, नॉर्थ एंड साउथ को एक साथ, यहां पर पीछे नीचे नॉर्थ एंड साउथ को एक साथ। और हमें अगर मैग्नेट को बचा के रखना है, उसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी को कम नहीं होने देना है, तो हमें दो मैग्नेट को यानी एक पेयर को हमेशा साथ में रखना होता है। ये रहा एक मैग्नेट और ये रहा उसका पेयर, तो हमेशा इन्हें साथ में रखना है। ठीक है बच्चा लोग, A wooden piece must be placed between them. आप लोग देख सकते हैं कि इन दोनों मैग्नेट के बीच में एक वुडन पीस है, एक लकड़ी का टुकड़ा है, तो ये भी रखना जरूरी है अगर हम लोग चाहते हैं कि इनकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी बची रहे। A piece of soft iron should be placed at their ends, और इनके एंड्स पर यानी यहां पर इनके एंड्स पर सॉफ्ट आयरन का टुकड़ा रखा जाना चाहिए। तो यहां पर हर एंड पर हम क्या कर देंगे, सॉफ्ट आयरन के टुकड़े को रख देंगे, जिससे कि इस मैग्नेट की मैग्नेटिक प्रॉपर्टी बची रहे। तो हर एक एंड पर हमें सॉफ्ट आयरन का टुकड़ा रखा रखना चाहिए, जिससे कि हम इस मैग्नेट की मैग्नेटिक प्रॉपर्टी को बचा सकें। और दोनों जो मैग्नेट है वो पेयर में है, और कैसे रखने चाहिए, अपोजिट पेयर्स को एक साथ और बीच में एक लकड़ी का टुकड़ा या एक प्लास्टिक का टुकड़ा होना चाहिए। ठीक है, अब अगर हमें किसी हॉर्स शू मैग्नेट को स्टोर करके रखना है तो उसे कैसे रखना चाहिए। For storing a horseshoe magnet you should place a piece of iron across the two poles, यानी यहां पर आपको आयरन का टुकड़ा रखना है, दोनों पोल्स के अक्रॉस आप एक आयरन के पीस को रख दीजिए, जिससे कि इस हॉर्स शू मैग्नेट की मैग्नेटिक प्रॉपर्टी कम नहीं होगी विथ टाइम। ठीक है, अब जो मैग्नेट है, हमें इन मैग्नेट्स को कभी भी किसी स्पीकर, सीडी, टेलीविजन या म्यूजिक सिस्टम या कंप्यूटर के पास नहीं रखना चाहिए, क्योंकि अगर हम मैग्नेट रखते हैं इन सारे इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस के पास तो इनकी जो फंक्शनिंग है ये डिस्टर्ब हो जाएगी। आप लोग करके मत देखना, क्योंकि आपकी टीवी खराब हो सकती है, आपका कंप्यूटर खराब हो सकता है। जब हम इस मैग्नेट को इन सारे इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस के पास रखते हैं तो क्या होगा बच्चों लोग, इनके अंदर ऑलरेडी मैग्नेट्स हैं और ये मैग्नेट क्या करेंगे, इस मैग्नेट को अट्रैक्ट करेगा। जैसे टीवी के अंदर मैग्नेट है, अब मैं टीवी के पास इस मैग्नेट को लेके जाता हूं तो इसके अंदर वाले मैग्नेट पर यह फोर्स लगाएगा और इसकी वजह से क्या होगा, इस टीवी की जो फंक्शनिंग है ये चेंज हो जाएगी और टीवी सही से नहीं चलेगा। तो करके मत देखना वरना मम्मी बहुत मारेंगी। तो हमें इन सारे इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस से मैग्नेट को दूर रखना चाहिए इनकी फंक्शनिंग को प्रॉपर होने देने के लिए, अदरवाइज ये खराब हो जाएंगे और आप लोगों को बहुत सारी पिटाई हो जाएगी। तो बिल्कुल भी नहीं करना है। और इसके अलावा हम लोगों को अगर मैग्नेट को बचा के रखना है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग मैग्नेट को कभी भी हीट नहीं करेंगे, हम उस पर हैमरिंग नहीं करेंगे, हम उसे किसी हाइट से गिराएंगे नहीं, क्योंकि अगर हम लोग मैग्नेट को हीट करते हैं, उस पर हैमरिंग करते हैं, उसे किसी हाइट से गिराते हैं तो उसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी कम होगी, यानी magnet lose their property if they are heated, hammered और ड्रॉप्ड फ्रॉम सम हाइट। तो ऐसा हमें नहीं करना है। Also magnet become very weak if they are not stored properly. और इसी वजह से हमने देखा कि मैग्नेट को स्टोर करने के क्या-क्या तरीके होते हैं, क्योंकि अगर आप लोग उसे प्रॉपरली स्टोर नहीं करेंगे तो उसकी जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी है विथ टाइम वीक हो जाएगी। ठीक है बच्चा लोग, तो हमने एक स्टोरी सुनी, कहां पर मैग्नीज नाम का एक बच्चा था जो कि एंशिएंट ग्रीक में रहता था। वो एक शेपयार्ड था और वो क्या करता था, वो भेड़ चराता था। तो वो जाता था, उससे एक दिन क्या हुआ, उसकी जो स्टिक थी जिसके नीचे आयरन का पीस लगा था वो एक चट्टान से टकराई और उसे उसे खींचने में बहुत ज्यादा ताकत लगाना पड़ी। यानी वहां से मैग्नेट की डिस्कवरी हुई और फिर हमने उस मैग्नेट को अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, अपने अकॉर्डिंग हमने अलग-अलग शेप्स में कन्वर्ट कर लिया और फिर हम लोग उसका इस्तेमाल करने लगे अलग-अलग इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस में। फिर हम लोगों ने देखा एक मैग्नेट के दो पोल्स होते हैं जिन्हें कभी भी सेपरेट नहीं किया जा सकता है। Two poles of a magnet always attract two poles of a magnet. कौन से poles? Opposite poles of a magnet attract each other. और वहीं पर अगर हम बात करें same poles of a magnet तो वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं। इसके अलावा भी हमने बहुत सारी चीजें देखी। ठीक है बच्चा लोग, तो अब आप लोग मुझे ये बताइए कि वो कौन से तीन मेथड हैं जिनको करने पर मैग्नेट अपनी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी खो देता है।
आप लोगों को बताना है वो कौन से तीन तरीके हैं जिनसे हम अगर मैग्नेट पर ये तीनों तरीके अप्लाई करें तो मैग्नेट अपनी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी को लूज कर देगा। तो जल्दी से बताइए ये तीन तरीके, और इसी के साथ हम लोगों का ये चैप्टर यहीं पर होता है खत्म। और इसके साथ साथ क्लास सिक्स्थ में जितने भी चैप्टर थे फिजिक्स के वो हम लोगों ने बड़े ही मजेदार इंटरेस्टिंग तरीके से कर लिए हैं खत्म। अब क्या करना है, अब हम लोगों का साथ यहां पर खत्म नहीं हुआ है, यहां से तो हुई है शुरुआत। अब क्लास सिक्स में है, आप लोग क्लास सेवन में आएंगे, फिर पढ़ेंगे एट में आएंगे, नाइन टेंथ में, यानी हम लोग अब पढ़ते जाएंगे, हम लोग पढ़ते जाएंगे, क्योंकि आपकी और हमारी एक बहुत ही अच्छी दोस्ती बन गई है। अब दोस्त अलग थोड़ी होते हैं, एग्जाम के बाद अलग नहीं होते हैं, वो फिर से मिलते हैं एक नए सेशन के साथ, कुछ नई एनर्जी के साथ, नए अचीव, नए टारगेट के साथ, नए एम के साथ मिलते हैं, खूब सारी मस्ती करते हैं, खूब सारी पढ़ाई करते हैं। तो हम लोग भी मिलेंगे बहुत जल्द, हम लोग भी खूब सारी मस्ती करने वाले हैं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, मस्ती करते रहिए, पढ़ते रहिए और वो सारे काम करिए जिसमें आपको मजा आए। तो चलिए चैंप्स, मिलते हैं बहुत जल्द, तब तक के लिए tata, bye bye and thank you.